Hello and welcome to cook with Premlata. आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और ये कुकर में मैं आलू उबाल रही हूँ। तो आलू आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मेरा ये आलू उबल उबल के तैयार हो गया। मैं रफली इसको काट रही हूँ। और इसमें आप आलू जो लेंगे वो छोटा बड़ा जैसा भी आलू आप ले सकते हैं। लेकिन एक बात मैं बोल देती हूँ कि ऐसा करने से ज़्यादा अच्छा से आलू को उबल भी सकता है और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। आप उबालने के पहले आलू को अच्छी तरह से छील लीजिए और छील के उसको धो लीजिए अच्छी तरह से, ताकि उसका पूरा डस्ट निकल जाए। आलू में बहुत बालू होता है। तो उसके बाद आप कुकर में उसको बॉईल करने के लिए बैठा दीजिए, क्योंकि बॉयल के बाद आलू छीलना बहुत दिक्कत होता है। इस वजह से पहले छील लीजिए, छीलने के बाद उसको उबालने के लिए बैठाइए। ये अपना मेरे तरफ़ से ये टिप्स एंड ट्रिक है, तो इसको अपनाइए और फॉलो करिए। और देखिए मैं ये देखिए रफली काट ली हूँ, छोटा बड़ा जो भी आलू आप ले सकते हैं। अब इसका छोंका तैयार करूँगी। छोंका के लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम किया है दो तीन चम्मच, और इसको गर्म होने के बाद इसमें जीरा डालूँगी। और जीरा आप मेरा एक ही चम्मच है, और एक चम्मच जीरा डालूँगी। प्याज डालना है, प्याज अपने हिसाब से आप काट के भी डाल सकते हैं, पीस के भी डाल सकते हैं, दोनों मिक्स करके डाल सकते हैं आप। और तेज़पत्ता डालना है इसमें। तो ये एक तरह का मसाला वाला आलू बन रहा है, तो बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ट्राई करके कमेंट ज़रूर करिएगा। आप कमेंट नहीं करते हैं, बस यही बात का मुझे थोड़ा अफसोस है कि आपको क्या मेरी रेसिपी अच्छी नहीं लगती है। अरे कम ज़्यादा कुछ भी हो आप लोग ज़रूर बताइए, उससे क्या होगा, मेरा रेसिपी जैसा भी होगा, गलत है तो बता दीजिए, थोड़ा और सुधारने की कोशिश करूँगी। और अच्छा है तो कम से कम कमेंट करके तो ज़रूर बताइए कि कैसा है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। और ये देखिए प्याज और तेज़पत्ता अच्छी तरह से भून रहे हैं, क्योंकि मैं मेहनत बहुत करती हूँ, लेकिन मेहनत का फल आप लोग नहीं देते हैं। मेहनत के हिसाब से आप लोग भी मेरा हेल्प करिए। और ये देखिए अदरक लहसुन मिर्च का मैं पेस्ट डाल रही हूँ, और <clears throat> इस तरह से पेस्ट को इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। और ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो रहा है। मिक्स होने के बाद ये आपको अदरक लहसुन का कच्चापन हटा देना है। उसका कच्चापन अच्छे तरीके से भुंजा जाना चाहिए। और भूनने के बाद इसमें आप टमाटर का प्यूरी डाल दीजिएगा। टमाटर आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, तो दो तीन जितना भी आप उसको काट लीजिए, काट के भी डाल सकते हैं और पीस के भी डाल सकते हैं। तो मैंने पीस के ही डाला है। और मसाले जो अपने आप घर पे यूज़ करते हैं वही मसाले डालने हैं, या फिर आप चाहें तो सब्ज़ी मसाला जो मार्केट में मिलता है, एवरेस्ट का, एम डी एच का, जो भी मसाले हैं वो डाल सकते हैं। तो ये पीस के मैंने टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर हल्के सा थोड़ा अच्छा से उसका कच्चापन दूर हो जाएगा। तो उसके बाद मसाले ऐड करूँगी। तो मैं जीरा, धनिया सबका मिक्स मसाला डालती हूँ और ये आधा चम्मच हल्दी डाल दूँगी। तो इस तरह से ये मसाला भी मेरा तैयार हो जाएगा। तो मसाले आप अपने हिसाब से ही डाल सकते हैं, जो आपको कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैं मसाला डाल रही हूँ वैसे ही आप भी डालें। तो मसाले आप डाल सकते हैं और नहीं तो मसाले स्किप कर सकते हैं। तो स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मसाले स्किप भी कर सकते हैं आप, आपको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरह से आप बनाइए और थोड़ा बहुत आप अलग से ऐड भी कर सकते हैं। तो एक्सपेरिमेंट आप कर रहे हैं, कुछ अलग कर रहे हैं, तो वो भी आप कमेंट करके बताइए कि ऐसा नहीं ऐसा होगा, तो मुझे भी ये चीज़ का नॉलेज हो जाएगा कि मैं थोड़ा बहुत और अलग से ऐड करूँ। तो ये देखिए मसाले मैं डाल रही हूँ और इसमें आप धनिया डाल दीजिए, धनिया जीरा का जो पाउडर आता है वो डाल दीजिए। आप भून के रख लीजिए उसको अलग से डब्बे में और उसको डाल दीजिए। तो इस तरह से आप मसाले तैयार कर सकते हैं। और बस इसमें आधा चम्मच हल्दी डालना है और मसाले का कच्चेपन दूर हो जाना चाहिए, तेल निकलने तक आप उसको तलना है, आपको अच्छी तरह से भूनना है। और ये नमक डाल दीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना मुझे मसाले में और आलू में नमक चाहिए उस हिसाब से आप नमक डाल लीजिए। और नमक डालने के बाद जो आलू मैंने रफली काटा हुआ है और उसमें ना दो आलू को आप अच्छी तरह से उसको मैश कर दीजिए अच्छी तरह से, ताकि उसका जो रस जो मैं बनाऊंगी, हल्का सा रस नहीं चपचपापन जैसे बनाऊंगी, तो वो बहुत ही गाढ़ा बने, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। और ये देखिए हल्दी भी मैं डाल चुकी हूँ। तो ये सबको देखिए मसाला कितनी अच्छी तरह से तेल निकलने तक अच्छी तरह से भुंजा जाएगा, अच्छा से भुंजा गया है। और बस यही इसी स्टेज में आप आलू को डाल दीजिएगा। आलू मेरा काट के तैयार हो चुका है, तो बस आलू को मैं इसी में डालूँगी। और धनिया भी मैंने काट के रख लिया है, काट के धो के। तो मसाला जब आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो लास्ट में मैं धनिया से गार्निश कर दूँगी। और गर्मा गर्म आप किसी भी चीज़ के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। तो मसाले के साथ थोड़ा सा पानी भी मैंने ऐड किया है, क्योंकि मसाले को भूनने के लिए हल्का पानी की भी ज़रूरत पड़ता है। आप चाहे तो नहीं भी डालें तो चलेगा। तो बस ये मेरा तैयार हो चुका है और आलू भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तो इस तरह से आलू को ऐड कर देना है और अच्छी तरह से इसको मसाले में कोट कर देना है। और ये देखिए कोटिंग हो रहा है इसका, अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। और आंच इस समय तेज़ रखिएगा ताकि आलू में पूरे अच्छी तरह से मसाला नमक सब मिक्स हो जाए। और बस ये थोड़ा सा अच्छा से अलट पलट करके इसको भूंजिएगा और भूनने के बाद बस धनिया से गार्निश कर दीजिएगा। पत्ता वाला धनिया जो आता है उसको अच्छी तरह से काट के धो लीजिए और महीन महीन, और उसको अच्छी तरह से धोने के बाद, काटने के बाद इसमें डाल के आप मिक्स कर लीजिए बस। इसका ज़्यादा ये नहीं है, आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। आप किसी भी चीज़ के साथ इसको खा सकते हैं, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, या फिर चावल के साथ भी आप खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो बस ये देखिए धनिया मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। कितना अच्छा रेसिपी बन के तैयार हो गया, हेल्दी एंड टेस्टी, और घर के लिए तो बहुत ही अच्छा है। फैमिली और फ्रेंड्स के, बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बहुत अच्छा बेस्ट है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video. Bye.